हालो एब्रिवान वेलकम बैक टू हूमन नेस्ट चैनल में आप सभी लोगों का तह दिल से इस्तक्बाल करता हूँ हूमन नेस्ट चैनल में आज बहुत ही एहम और खास यह व्लॉक लेकर आया हूँ मैं जब लोग गूगल पर या नैट पर सर्च करते हैं इस जगा के लिए तो भोपाल शहर का नाम पूरे हिंदुस्तान में और पूरे वर्ल्ड में फैमस हो जाता है यह जगा भोपाल को पूरे हिंदुस्तान में फैमस करती है और लोगों के जहन में लाती है लोगों की जुबा पर मोबाल का नाम लेकर आती है तो इसकी में क्या कॉंसेप्ट होता है इसकी में किस वजा से रखा जाता है और इसकी जो डिटेल से जो इसकी हिस्ट्री वो सारी चीजे बगाइद आप लोगों को बताने की और समझाने की कोशिश करूंगा इतनी भी इंफरमेशन में पूरी कोशिश करूंगा और इसमें अगर मुसे कोई भूल चुक हो जाती है तो मैं माफी तलब करूंगा क्योंकि जितना मैं पता कर सकता था इतना मैंने पता करा है विकॉज देखा गया है कि नैट पर भी जो पी डेटा डाला गया है उसमें येर्स और सन को लेके काफी शुक्क के जड़ा झाला मैं किसीने कुछ था डाल दिया है कुछ सं डाला है इस सन डाला है आज हम उन चीजों को दिखानेवालो और Ijitima actual होता क्या है Ijitima का meaning क्या होता है Ijitima एक Arabic word है जिसका मतलब होता है कि इखटा होना एक खास मकसद से खास जगह पर एक मुकद्दस जगह पर जब लोगों का जमावडा होता है इखटे होते है वहाँ पर दीन की बाते होती है इबादत की जाती है अमन और सुकून की दूआ की जाती है अपने गुनाहों की माफी मांगी जाती है और आने वाले सालों में जिन्दगी के मतलब आप जब तक जिन्दगी रहे या ना रहे तो उस परपस से जब तक आपने अप तक का सफर किया है और आगे का जो भी आपका सफर रहेगा जिन्दगी का उसके लिए आप एक अमाल और नेक जिन्दगी दीनदार जिन्दगी जी सकें वो सारी चीज़े आप लोगों को बताई और सिकारनी की पुरी कोशिश के जाती है इसी तीमा में भारत के पूरे भारत पूरे हिंदुस्तान से बड़े बड़े उल् और हर एक उल्मा अपने इल्म का बयान इस इस्तीमे में करते हैं और जहां पर मैं भी खड़ा हुआ जहां से में इंट्रड़क्शन राउंड तो शूरूट कर रहा हूँ आप देख सकते हैं मेरे इस साइड़े ये नदी और इस नदी को कहते हैं बाण गंगा नदी ये बा भ्रिज को रहा है लेकिन जैसे ही आप इस ब्रिच को क्रोस करते है ये बाल गंगा नदी पर बना हुआ बिरिज है इस और जैसे इट खेडि विलेज जो प्रॉपर गाहँ है वो स्तार्ट हो जाता है एस ब्रिज के उस साइड़े आप घड़ा है और अधर फील्ड तो वो वहां पर की तयारी होती है और यह जो पूरा प्रोग्राम हे यह जो पूरा इवेंट अस दारे पे चलता है आहिए हमस्तार्ट करते हैं हमारे इस लॉओ झाल झाल पहले हम श्रुवाद से आते हैं जैसा की डेटा में लिखाया आप सभी लोगों ने देखा होगा सुना होगा इस त्रिमा की जो श्रुवाद हुई थी सबसे पहले शकूर खां की मसलिद से हुई थी और इसके सन को लेके बोला जाता है 1947, 1944, 1949 तीन सन ये जाते हैं, काफी सारे मुज़ूगों का कहना है कि 1925, 1935 से श्रुवाद हुई है बट जो डेटा है बैसिकली 1947 से लोग काउंट करते हैं, तो अभी जहां पर मैं मौजूद हूँ मेरे बैक साट में आप दिख सकते हैं, मज़िद शकूर खां और इस मज़िद के ना तो नाम और सन, मताब उसके थोड़ा सा तबज्जो दिया कर ये क्योंकि ये बहुत मैटर करता है, और अगर आपको सही डेटा पता नहीं होगा, सही डेटा आप तक नहीं पोचेगा, तो ये इंपरमेटन करेक्श नहीं हो पाएगी, तो अभी हम हाल पलाल में मौदूद ह तो यहां से 1947 में इस्तीमा की शुवाति उदी जिसमें ठाजाता है कि 14-13 लोगों की जमाती और जो शुवाती दोर था जहां से गोपाल के अंदर पस इस्तीमा किया गया था, उसी मदूद के जगापर में खड़ा हूँ और ये जो इंडिया है, बैसे कि जैसे कि आप देख इस वक्त में इतना जादा यहां पर एक अंजर्शेट नहीं होगा, इतना जादा आश्पोश एरिया नहीं होगा, लेकि वक्त के आप से चीज़े डबल अप होती जाती है, तो अब चलते हैं, 1947 के बाद पहला इस्तीमा यहां पर मुकमल गॉआ, उसके बाद जो नैक्स कि यहां उच्चा कर वे मैं आप लेकिती होगा और अब हैं मौजूद उस जगा पर जहां पर सेकेंड टाइम को इज्टीमा को शिप्ट किया गया शगूर खागी मजजित से जैसा कि 1947 में अगर शगूर खागी मजजित में पहला इज्टीमा हुआ था जो 13 से 14 की जमात का था उसके बाद माशालला उसमें अल्ला ताला ने इतनी बरकत आता की की हुजूम लोगों का बढ़ता गया और ताजुल मसाजित जो हिंदुस्तान की और पूरे एशिया की सबसे बड़ी मजजित है जहां पर मैं अभी मौजूद हूँ जैसा कि आप बैक साइट पर देख सकते हैं यहां पर इजितिमा को शिट किया गया एंड इसके सन को लेके भी काफी सारा डेटा नेट पर डला हुआ है जैसा कि अगर 1947 पर जब पहला शकुर खागी मज़ित में इजितिमा हुआ था तो 2nd 1948 से यहां पर शिट किया गया एंड अगर मानते हैं कि 49 में फर्स्ट इजितिम से यहां पर इजितिमा को शिट किया गया था बरहाल काफी सरे लोगों से बात की उन्होंने बताए कुछ लोग ने बता कि शुआ से इजितिमा ताजूल मसाजित के अंदर ही मुकमल हुआ है और कुछ लोगों का मानना कि अगले साल से इजितिमा मिंस की फस्ट पोटी 1947 में सबसे बड़ी मजदित है और इसकी सबसे खासियत यह है कि यहां पर मदर से भी है और इतना बड़ा स्पेस है जिस जगह पर मैं अभी खड़ा हुआ यह मजदित का कैमपस है जैसे कि आप चारों तरफ देख सकते जो पूरी म्याद दिख रही है आपको यह पूरी मजदित की है और मेरे राइट साइट में आप जो लाइबरी देख रहे हैं यह दारूल उलम लाइबरी जिसके अंदर इसलामिक दीनी हर तरह की नौलेज की बुक्स रखी गई है और बच्चों को जो स्टडी कराई जाती है इसलाम से रिलेटेट दीन से रिलेटे आते हो आपका इस्तक्बाल है most welcome यह जो घर है यह खुदा का घर है यह सभी लोगों के लिए आप साफ और सचे नियत और दिल से आए यहां पर यहां के कुछ रूल से उनको फॉलो करें कुछ टाइमिंग है जो टूरिस्ट लोगे उन लोगों के लिए आप कुस प्रमात आनास चुरुआत हुई स्टार्ट हुई यहां पर जो कैपसिटी थी वो भी कम पढ़ने लगी आए चलते हम हमारी थर्ड लोकेशन के तर्फ कर दो कि अर्फ के वक्स से इचिप्री में शिप्ट कर दिया गया जाए जए आप देख सकते है बैक साइट में तर्फ कर दिया एसे गेट नमर वन ऐसे गेट नमर वान गेट नमबर 2, गेट नमबर 3, तीन इंट्रेस गेट बनाया गया है, काफी बड़े भूज, साद इसाद यहाँ पर 64 या 68 सम्तिंग पार्किंग रिसाइट की गई है, तो काफी बड़े फील्ड पर मिन्स की, जसा की अकरिबन 500 एकड की जमीन को यूज किया गया है, जिसमें क 300 जगा है में, 300 एकड में, 200 एकड में पार्किंग और दूसरी जो एक्टिविटीज होती है, वो सारी चीज़े है, तो हम आ चुके हैं, इट खेडी पर, जहां पर 2002 से इस्तिमा को शिप्ट किया गया था, एंड इसको लेके भी डेटा है, जो इस्तिमा के संथा, यर था, ज जब उसको इट खेडी पर शिप्ट किया गया था, जैसा कि ताजूल मसाधित होपाल की अंदर, शहर के अंदर वजूद मज़ित है, जो काफी बड़ी मज़ित है, पुरे भारत और पुरे एश्या की सबसे बड़ी मज़ित है, उसको मद्दे नजर रखते हुए ताजूल से, पुरे MP से, पुरे हिंदुस्तान से, और हिंदुस्तान के भार मुल्कों से भी लोग यहां पर आने लगे, जमातें आने लगी और हुसूद बड़ा चले गया, तो उन सारी चीजों को मद्दे नजर रखते हुए, इस इजती में को दो हजार दो में इक खेडी में बादचीत और मालुमात करने के तोर पर पता चलाए कि यह 2002 के सन में यहर में यहां पर शिप्टिया गया था This video is sponsored by Pakistan Realty Group. Pakistan Realty offers premium plots in New Coifiza Colony, just 9 km from the Istima location in Bhopal City. For property investment opportunity in New Coifiza, contact us at the number provided below. अजर बाद़ एक बाद़ एक बाद़ एक रखते हैं